तिमिरन्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मिलितं येन तस्मै श्री गुरुवे नमः। hare krishna. आप सभी का पुनः एक बार स्वागत है श्री कृष्ण भगवान की वृंदावन लीलाओं में। हम चर्चा कर रहे थे पिछले सत्र में कि किस प्रकार से भगवान इतने सारे विरोधाभास प्रकट करते हुए सिर्फ एक चीज को स्थापित करा कि किस प्रकार से भक्त वशता है भगवान, भगवान भक्त के वश में आ जाते हैं। हमने देखा कि कैसे ये ओखल बंधन लीला या दामोदर लीला में भगवान जो आत्मा राम है वो स्तन्य काम बन गए। यशोदा माई का दूध पीने का उन्होंने विचार प्रकट किया। वो भगवान जो सबको अभय प्रदान करते हैं स्वयं भयभीत हो गए। वो भगवान जिनको बड़े-बड़े मुनि नहीं पकड़ पाते हैं वो यशोदा माई से पकड़े गए, और वो भगवान जिनको कोई बांध नहीं सकता है यशोदा माई ने उनको बांध दिया। परंतु उसमें हमेशा यशोदा माई की जो रस्सी थी वो दो उंगली छोटी पड़ रही थी। वो दो उंगली का क्या अर्थ है? आचार्य बताते हैं कि किस प्रकार से वो दो उंगली का अर्थ है कि हमारा कोई भी प्रयास है जिसमें हमको सफलता चाहिए, भगवान की भक्ति कर रहे हैं उसमें सफलता चाहिए, तो वो दो उंगली का अर्थ है पहला हमारा प्रयास और दूसरी उंगली का अर्थ है भगवान की कृपा। जी हाँ, जब हम अपना प्रयास करते हैं तभी भगवान की कृपा आती है। भगवान बताते हैं भगवत गीता में, ये यथा माम प्रपद्यन्ते ताम सतैव भजाम्यहम्। जैसे आप मेरे पास आओगे मैं उसी प्रकार से आपको अपने आपको आपको दर्शाऊंगा। तो वो ही है ये दो उंगली का अर्थ, हम कैसे प्रयास करते हैं भगवान की कृपा को प्राप्त करने का। और कोई भी कार्य में हमारा प्रयास जो है सफलता में इतना सा भागीदार होता है और इतना सारा भाग जो होता है वो भगवान की कृपा का ही होता है। और वही हमने देखा कैसे भगवान ने कृपा करी और यशोदा माई कृष्ण को बांध पाई, और फिर भगवान वो ओखल लेके रेंगे और रेंगने से बड़े बड़े वृक्षों को उन्होंने तोड़ दिया। एक बार ये लीला सुनने के बाद एक व्यक्ति ने प्रश्न उठाया कि अरे वो वृक्ष इतने विशाल थे, इतने समय से थे, तो वो छोटी सी ओखल और रस्सी ने कैसे खींच के उसको तोड़ दिया? वो रस्सी नहीं टूटी, ओखल नहीं टूटी।
तो उसमें हमारे भक्तों ने जवाब दिया कि कैसे वो रस्सी और ओखल किससे जुड़ी थी? भगवान के साथ जुड़ी थी। जी हाँ, भगवान के साथ कोई भी जुड़ा रहेगा तो उसके अंदर भी वो शक्ति आ जाएगी, क्योंकि भगवान ही वो शक्ति संचार करेंगे। इसलिए भगवान अपने भक्तों को विशेष शक्ति प्रदान करते हैं उनको भक्ति करने के लिए और ये भक्ति का प्रचार प्रसार करने के लिए। परंतु भगवान ने वो पेड़ क्यों तोड़े, वो वृक्ष क्यों तोड़े, कौन थे वो वृक्ष? तो उनका वर्णन आता है। सुखदेव गोस्वामी बताते हैं कि कैसे वो जो वृक्ष थे उनका इतिहास इस प्रकार से है। वो बताते हैं ये कुबेर के, कुबेर कौन है? कुबेर बताते हैं सारे देवी देवताओं के खजांची हैं। खजांची मतलब जिनके पास बहुत धन है। उनके पुत्र, कुबेर के पुत्र दो पुत्र थे, उनका नाम था नलकुबेर और मणिग्रीव। ये ही थे जो दो अर्जुन वृक्ष के रूप में आज व्रज में थे। परंतु ये वृक्ष क्यों बन गए? तो उसके लिए वर्णन आता है कि कैसे नलकुबेर और मणिग्रीव ये इतने सारे शक्तिशाली थे और कुबेर के पुत्र थे। तो कुबेर के पुत्र होने के कारण उनके अंदर बहुत सारी विभूतियां थी और उन्होंने शिवजी को अपनी तपस्या से प्रसन्न कर दिया था। भगवान शिव ने उनको अपना ही कैलाश पर्वत दे दिया था जो मंदाकिनी नदी के किनारे पे था, उनको विहार करने के लिए। और एक बार उसी मंदाकिनी नदी के किनारे जो कैलाश पर्वत है वहां पे एक सरोवर में ये विहार कर रहे थे। अभी देखिए कुछ कुछ अच्छे गुण हैं, शिवजी को प्रसन्न कर दिया और किस प्रकार से विहार कर रहे थे, परंतु उसके साथ साथ क्या हुआ, इनके अंदर एक घमंड आ गया। ये घमंड कैसे आया? जब उन्होंने वरुणी का पान किया और वरुणी का पान करने के साथ साथ बहुत सारी स्त्रियों के साथ वो उस सरोवर में विहार करने लगे और उस सरोवर में बहुत सुंदर सुंदर पुष्प थे और वहाँ पे भौरे घूम रहे थे और इसके कारण वो बिल्कुल मदांत हो गए। अभी देखिए कुछ लोग अंधे होते हैं, हम्म, आंखों से अंधे होते हैं और कुछ लोग वो घमंड के साथ अंधे हो जाते हैं, वो धन की वजह से अंधे हो जाते हैं। तो वैसे ये नलकुबेर और मणिग्रीव जो थे उनके अंदर वो ही एक घमंड आ गया था, वो एक मद आ गया था, वो एक पागलपन आ गया था, जिसके कारण वो ये नहीं देख पा रहे थे कि कैसे सिर्फ और सिर्फ भोग में ही रहना जीवन का मकसद नहीं है।
उसी समय वहां पे नारद मुनि भगवान का गुणगान करते करते प्रकट हुए और नारद मुनि ने देखा कि कैसे ये नलकुबेर और मणिग्रीव वहां पे दो पागल हाथियों के समान, जैसे दो पागल हाथी किसी सरोवर में बहुत सारा लोटपोट करते हैं, उसी के समान ये दोनों नलकुबेर और मणिग्रीव वहां पे लोटपोट कर रहे हैं और स्त्रियों के साथ। तो नारद मुनि समझ गए कि इनको हो ना हो बहुत ज़्यादा घमंड आ गया है। और जैसे नारद मुनि वहां प्रकट हुए तो जो स्त्रियां थी उन्होंने तो शर्म के कारण अपना पूरा जो शरीर था उसको ढक लिया, परंतु ये दोनों बिल्कुल बेशर्मों के जैसे वहां पे खड़े रहे और मदिरा पान करते रहे बिना सोचे समझे कि वहां पे कौन प्रकट हुआ है। अभी देखिए, एक सभ्यता है। सभ्यता क्या बताती है, जैसे ही हमारे समक्ष कोई भी व्यक्ति जो हमसे वरिष्ठ है गुणों में या भक्ति में या एज में, तो वो जैसे ही हमारे सामने प्रकट होता है हमको उसको आदर सत्कार करना चाहिए। अभी आदर सत्कार करने के लिए सर्वप्रथम हमारे शरीर पे, अंगों पे कुछ वस्त्र होने चाहिए, तभी हम उनके सामने जाके उनको नमस्कार करेंगे। परंतु ये नलकुबेर और मणिग्रीव ये सब समझ नहीं पाए। तभी नारद मुनि ने सोचा कि मैं इनके ऊपर एक विशेष अनुग्रह करूंगा। क्या अनुग्रह करेंगे विशेष? नारद मुनि सोचने लगे कि किस प्रकार से ये जो भौतिक जो सुख संपत्ति, जो धन इनके पास आ गया है, इस धन से पागल हो गए। और हम भी देखते हैं कि कैसे ये जो धन है इसको प्राप्त करने के लिए भौतिक जगत में बहुत प्रयास करते हैं लोग, और बिल्कुल पागलों के जैसे प्रयास करते हैं और अपने बारे में कुछ चिंता नहीं करते। और इतना कभी-कभार हद तक चले जाते हैं कि अपने आप को कुछ ना कुछ हानि भी पहुंचा लेते हैं, सिर्फ और सिर्फ वो भौतिक चीज़ को प्राप्त करने के लिए। आपको मैं एक छोटा सा उदाहरण देता हूं इसका। एक बार हमारे ही मंदिर में जो एक बेलगाम में है, वहां पे कुछ खेत थे और उस खेत में गन्ने की फसल लगी थी, परंतु कुछ हाथी थे जो आके उस गन्ने की फसल को खा के चले जाते थे। तो हमारे भक्तों ने क्या किया, पूरे खेत के किनारे किनारे उन्होंने सोचा एक बार्ब्ड वायर, वो कांटों वाली पूरी की पूरी एक तार लगा दी। और उस तार को लगाने के लिए कंक्रीट के बहुत बड़े बड़े जो खंबे होते हैं उनको गाड़ा और उस खंभों के किनारे किनारे पूरी कांटों वाली तार बिछा दी। और उन्होंने सोचा कि कम से कम अभी तो वो हाथी अंदर नहीं आ पाएंगे।
परंतु जो उन्होंने देखा वो बहुत ही एक उनके लिए आत्म साक्षात्कार था कि कैसे जो इस संसार में भोग करने की वृत्ति कितनी प्रबल होती है। तो एक दिन उन्होंने देखा कि कैसे एक हाथी आया और उस हाथी ने जैसी देखा कि पूरे खेत के इर्द गिर्द खंभों में कांटे वाली वायर है, हम जा नहीं सकते हैं, तो उसने क्या किया पता है? वो उल्टा मुड़ा और अपनी पीठ को एक खंबे के ऊपर जोर जोर से मारने लगा, ऐसे ऐसे करके, जिससे वो खंबा पूरा नीचे गिर जाए। और जैसे वो हाथी ऐसे ऐसे जोर जोर से अपनी पीठ को मार रहा था, उसी समय वो जो खंबे पे कांटे वाले जो तार थे, उन तारों से उसके पूरी पीठ छिल गई और उससे खून आने लगा। परंतु वो हाथी जो था वो पूरा ताकत लगा रहा था उस खंबे को गिराने के लिए, और अंत में वो खंबे को गिरा के वो तारों के ऊपर अपने पैर रख के गया गन्ने को खाने के लिए। तो देखिए कितना व्यक्ति पागल हो सकता है, वो बिल्कुल सोच ही नहीं सकता कौन है मेरे आजू बाजू, बस उसको एक ही चीज दिखता है, वो है भोग। हम्म। परंतु ये भूल जाता है कि ये जो भोग मैं कर रहा हूँ ये कितने समय तक मेरे पास रहेगा। हम देखते हैं कितनी बड़े बड़े व्यक्ति हुए इस संसार में जिनका इतिहास हम पढ़ सकते हैं, परंतु आज कुछ भी नहीं है। हम्म। जो इतना सारा धन दौलत इकट्ठा किया, आज कुछ भी नहीं है। हमको धन दौलत और भौतिक थोड़ी बहुत सुख सुविधा की ज़रूरत पड़ सकती है, परंतु उसको प्राप्त करके अगर हम पागलों के जैसे सिर्फ भोग में लग जाए, वो शास्त्र हमको अनुमति नहीं देते। और हम देखते हैं सुखदेव गोस्वामी बताते हैं कि कैसे ये जो जब ये भौतिक सुख संपत्ति किसी के पास आती है तो वो क्या करता है, वो सर्वप्रथम दूसरों को हानि पहुंचाना शुरू करता है, और उसी से मदिरा पान बढ़ जाता है, और उसी से जो मांस खाना है वो भी बढ़ जाता है, और कैसे वो जानवरों को भी खाना शुरू कर देते हैं लोग। हम्म? तो ये सारी चीज़ें कब उत्पन्न होती है? जब व्यक्ति के अंदर होश नहीं होता है। हम्म? तो अगर हमारे पास धन है, दौलत है और हम उसको भगवान की सेवा में लगा रहे हैं तो सर्वोच्च गति प्राप्त हो सकती है। परंतु अगर उसी की वजह से हम अंधे हो गए हैं तो फिर हमारी गति जो है वो ज़्यादा अच्छी नहीं होगी। और यही नारद मुनि ने देखा कि किस प्रकार से ये दोनों एकदम मद मदमत हो चुके हैं, पागल हो चुके हैं, और इनके ऊपर विशेष अनुग्रह दिखाना अति आवश्यक है। और हमको भी देखना चाहिए कि किस प्रकार से जो शरीर है, आखिरकार ये शरीर भी हमारा साथ ज़्यादा समय तक देने वाला नहीं है। तो भागवतम में ऐसा श्लोक आता है, बोलते हैं देह किम अन्न दातु स्वाम निष्केतुर्मातुरेव च मातु पितृ बालीना क्रेतुर अग्ने शून्य अपीवा। बोलते ये शरीर किसका है? बताते हैं कि ये शरीर बताइए किसका है, जिसने ये शरीर धारण किया है, जो आत्मा है उसका ही ये शरीर। या कभी कभार हम देखते हैं कि हम किसी के यहाँ कामकाज में लगते हैं तो वो हमारे शरीर को इस्तेमाल करता है जिस प्रकार से वो चाहता है, तो क्या उसका है जिसके यहाँ हम काम कर रहे हैं? या माता पिता जिन्होंने हमको पैदा किया, जन्म दिया, उनका है ये शरीर, क्योंकि उन्हीं से निकले हम। या फिर ये शरीर हमारे रिश्तेदारों का है जिनके साथ हमने रिश्ता स्थापित किया है। किसका है ये शरीर? ये शरीर हम देखते हैं कि या तो जल जाता है तो मिट्टी में मिल जाता है, नहीं तो कुत्ते खा लेते हैं, चील खा लेती। किसका है ये शरीर? तो ये दशा है हमारी शरीर की। और इसी शरीर में जब आत्मा आ जाती है और अपना संबंध भूल जाती है भगवान के साथ, तो सिर्फ और सिर्फ उसको एक ही लक्ष्य दिखता है, वो है भोग करना। इसलिए हमको जानना बहुत ज़रूरी है कि किस प्रकार से हम ये शरीर नहीं, हम आत्मा है। और फिर नारद मुनि ने जब ये परिस्थिति देखी नलकुबेर और मणिग्रीव की, तो उनको करुणा आ गई उनके ऊपर। और नारद मुनि ने सोचा कि कैसे कोई व्यक्ति जिसको पता नहीं है और उसने कभी अपने जीवन में अनुभव नहीं किया है कि गरीब होना किसको बोलते हैं, तो वो दूसरे गरीब का दुख दर्द नहीं समझ पाता है। तो इसलिए नारद मुनि ने बहुत ही करुणापूर्वक श्राप देने का फैसला किया। अभी आप बोलो करुणा कर रहे हैं लेकिन श्राप दे रहे हैं? जी हाँ, ये जो भगवान के भक्त होते हैं ये श्राप भी देते हैं तो वो श्राप भी सबसे बड़ा वरदान होता है किसी भी व्यक्ति के लिए। और इसलिए इन श्रापों को हमको श्राप नहीं मानना चाहिए, इन श्राप को हमको वरदान समझना चाहिए। और यही हुआ, नारद मुनि ने देखा कि किस प्रकार से अगर मैं इनको कुछ ऐसा श्राप दूं जहाँ पे इनको भी दुख भोगना पड़े, जहाँ पे ये भी समझ पाए कि क्या है ये भौतिक दुनिया, तो ज़रूर इनका जो अकल है वो ठिकाने आ जाएगी और फिर ये वापस ये गलती कभी नहीं करेंगे। तो इसलिए नारद मुनि ने उन दोनों को बोला कि जाओ, मैं तुमको श्राप देता हूँ कि क्योंकि तुम ऐसे मदमत होके निर्वस्त्र होके इस सरोवर में भोग कर रहे हो, तो वैसे ही मैं तुमको श्राप देता हूँ कि तुम बनोगे पेड़, और वो पेड़ बनकर हजारों साल तक एक ही जगह खड़े रहोगे निर्वस्त्र।
और ऐसा उनको श्राप दिया। जैसी उनको अकल ठिकाने आई, अरे ऐसा श्राप मिल गया हमको, तो नारद मुनि ने कहा परंतु आप दोनों का उद्धार कौन करेंगे? स्वयं कृष्ण भगवान। आपको भगवान की लीलाओं को देखने का अवसर मिलेगा और भगवान को भी स्वयं उनके बाल्य रूप में आपको दर्शन होंगे। और ये श्राप देके या वरदान देके नारद मुनि वहां से चले गए। और ये दोनों जो पुत्र थे नलकुबेर और मणिग्रीव कुबेर के, ये दोनों बन गए अर्जुन वृक्ष नंद बाबा और यशोदा माई के आंगन में। और फिर वहां पे जब कृष्ण ने ओखल से खींचा और ये दोनों वृक्ष टूटे, तुरंत यहाँ पे सामने प्रकट हुए ये नलकुबेर और मणिग्रीव अपने उसी सुंदर रूप में जो श्राप मिलने से पहले उनका था। और भगवान ने उनको देखा और भगवान तुरंत ऐसा विचार करने लगे कि देखा, मैंने अपने नारद मुनि, अपने भक्त की जो वरदान था उसको पूरा करने के लिए आज मैंने ये लीला करी है। तो भगवान एक लीला में बहुत सारे कार्य करते हैं। तो भगवान ने कहा कि क्योंकि सिर्फ और सिर्फ नारद मुनि ने ये वरदान दिया था आपको कि आपका उद्धार मेरे द्वारा होगा, इसलिए मैं वो ओखल खींच के आया और खींच के पूरा जोर लगा के आप दोनों को यहाँ से उद्धार कर दिया। और जैसे ही उनका उद्धार हुआ तो नलकुबेर और मणिग्रीव वहाँ पे प्रकट हुए सुंदर देवी देवता के रूप में और छोटे से बालक कृष्ण को वहाँ पे प्रार्थना अर्पण करने लगे। बहुत ही सुंदर प्रार्थना है उनकी। वो जानते थे कि भगवान जो है क्या आद्य पुरुष पर, ये भगवान जो है सारे आदि पुरुष हैं, सबके ऊपर है। और कैसे इन्हीं से ये पूरे ब्रह्मांड की रचना हुई है, इन्हीं से सब कुछ इस जगत में आया है। और नलकुबेर और मणिग्रीव ने बोला कि भगवान आप ही वो समय हैं जो पूरी सृष्टि को चला रहे हैं और आपके अलावा इस जगत में और कुछ सत्य नहीं है। आपको ही जानना जीवन का सही में उद्देश्य है। आप ही से संकर्षण आए हैं, आप ही से वासुदेव आए हैं, आप ही से महाविष्णु आए हैं, सब आप ही से आए हैं। आप सारे अवतारों के स्रोत हैं और आप ही हैं यदुपति। और हम क्या हैं? हम सिर्फ और सिर्फ आपके दासों के दास हैं, विशेष करके नारद मुनि के दास हैं, जिनकी कृपावश आज हमें आपके दर्शन मिल रहे हैं। और फिर उन्होंने प्रार्थना अर्पण करा कि हे भगवान, बहुत सुंदर प्रार्थना है कि क्या उनकी इच्छा है। तो वो जान गए कि भगवान अभी खुश हो रहे हैं, तो उन्होंने अपनी इच्छा प्रकट करनी शुरू करी। और वो इच्छा हम सब के लिए बहुत प्रेरक है, हम सबको बहुत प्रेरणा देती है कि हमको भी भगवान से ये प्रार्थना करनी चाहिए। उन्होंने क्या प्रार्थना करी? उन्होंने प्रार्थना करी, वाणी गुणानुकथने श्रवणानुकथायां हस्तौ च कर्मसु मनसा तव पादयोर्ना। स्मृत्यां शिरस्तव निवास जगत प्रणामे दृष्टि शताम दर्शने अस्तु भवत्तनूनाम। इसका अर्थ है, प्रार्थना कर रहे हैं, हे भगवान, वाणी गुणानुकथने, जो हमारी वाणी है हमेशा सिर्फ आपके गुणों का कथन, यानी आपके जो अलग अलग लीलाएं हैं वो ही गाने के लिए निकले। अभी देखिए हम अपनी वाणी से कितना सब कुछ बोलते हैं, परंतु वो ये प्रार्थना करे कि भगवान सिर्फ हम एक ही चीज के लिए अपनी वाणी का प्रयोग करें, आपकी कथाओं का वर्णन करने के लिए। हम्म? फिर बोलते हैं श्रवणानुकथायाम, अपने कानों को लगाए किसके लिए? सिर्फ आपकी कथा का श्रवण करने के लिए। अभी हम अपने कान से कितना सब कुछ सुनते हैं अपने कानों से, और इधर उधर की बातें, किसी के अवगुणों को भी सुनते रहते हैं, किसी की बुराई को सुनते रहते हैं, परंतु उनकी क्या इच्छा है, हम सिर्फ अपने कर्णों को लगाने चाहिए आपकी कथा सुनने के लिए। हस्तौ च कर्मसु, और वो बता रहे हैं जो हमारे हाथ हैं, हमारे जो पैर हैं, हमारी जो सारी इंद्रियां हैं, सिर्फ और सिर्फ आपको आनंद प्रदान करने के लिए ही इस्तेमाल होनी चाहिए। देखिए अभी वही हस्त और वही पैर, वही इंद्रियां जो खुद को आनंद प्रदान करने के लिए एक समय प्रयोग कर रहे थे, आज प्रार्थना कर रहे हैं सिर्फ आपको आनंद प्रदान करने के लिए। मनसा तव पादयोर्ना, हमारा मन हमेशा आपके चरणों में लगा रहे, हम्म? हमेशा आपके चरणों में लगा रहे। और फिर उन्होंने याद किया कि कैसे तब नारद मुनि प्रकट हुए थे, वो नारद मुनि को प्रणाम भी नहीं कर पाए थे, इतने ज्यादा मदमत होकर वहां पे ऐश्वर्यों का भोग कर रहे थे। तो उन्होंने उस चीज का भी स्मरण करते हुए बताया, स्मृत्याम शिरस्तव निवास जगत प्रणामे। उन्होंने बताया कि कैसे हमारा जो ये आ, सिर है, ये हर एक चीज जो है इस जगत में हम उसको हमेशा प्रणाम करते रहे। अभी बोले अरे नारद मुनि को प्रणाम नहीं किया था तो ऐसा मांगना चाहिए कि भक्तों को प्रणाम करना है, लेकिन उन्होंने कहा नहीं, हम क्या बोल रहे हैं, भगवान ऐसा आशीर्वाद दो, प्रार्थना कर रहे हैं कि हर किसी वस्तु को प्रणाम करेंगे हम इस जगत में। क्यों? क्योंकि निवास जगत प्रणाम है, भगवान आप ही हर एक चीज में निवास करते हैं, तो हमको हर एक चीज को प्रणाम करना, हर एक वस्तु को प्रणाम करना। फिर बोलते हैं दृष्टि सताम दर्शने, और हमेशा हमारी जो दृष्टि है वो किसका दर्शन करते रहे? आपके भक्तों का दर्शन करते रहे। इतना उनके अंदर परिवर्तन आ गया। अस्तु भवा तनुनाम, क्यों वो भक्तों का दर्शन करते रहे? क्योंकि वो भक्त आपसे अभिन्न नहीं है।
है ना। और ऐसा सब उन्होंने प्रार्थना भगवान को अर्पण किया, क्योंकि वो समझ गए कि नारद मुनि ने कैसे उनके ऊपर करुणा करी है, कैसे उनके ऊपर कृपा करी है, और कृपा प्राप्त करके हैं वो उन्होंने ये प्रार्थना याचना भगवान को करी। तुरंत भगवान ने भी उनको आशीर्वाद दिया कि हे नलकुबेर मणिग्रीव, आप दोनों अपने निवास में वापस चले जाइए और आपकी सारी प्रार्थनाएं, सारी इच्छाएं पूरी हो जाएंगी, और मैं आपको ये वरदान देता हूं कि इसके बाद आपका कभी पतन नहीं होगा, आप कभी वापस वो भोगों में वापस उलझेंगे नहीं और हमेशा मेरी भक्ति में लगे रहेंगे। और ऐसा सुनने के बाद, वरदान प्राप्त करने के बाद नलकुबेर और मणिग्रीव ने भगवान की परिक्रमा लगाई और परिक्रमा लगाने के बाद वहां से चले गए वापस अपने स्थान पर। और ये सारा जब चल रहा था, इसी बीच नंद बाबा, यशोदा माई सब आ गए और नंद बाबा ने तुरंत देखा कि कृष्ण कैसे दो विशाल अर्जुन वृक्ष के बीच में पड़े हैं। उन्होंने सोचा कि इस बार भी लगता है नारायण ने मेरे पुत्र की रक्षा कर ली। तुरंत उन्होंने देखा कृष्ण को बांध भी रखा था रस्सी से, उन्होंने रस्सी खुली और कृष्ण को अपने गले लगा लिया और वहां पे ये चिंतित होने लगे कि कैसे ऐसा घटना घटी है, क्यों ऐसा हो गया है। और वहां पे कुछ बालक थे कृष्ण के मित्र, और वो बताने लगे कि नंद बाबा, यशोदा माई, हमने देखा क्या हुआ। उन्होंने बोला क्या हुआ? उन्होंने बताया कि कैसे हमने देखा कृष्ण रेंगते रेंगते इन दो पेड़ों के बीच में उखल को अटकाया और उससे खींचा तो दो विशाल वृक्ष टूट के नीचे गिर गए और उसमें से तो बहुत ही सुंदर देवता प्रकार के दो व्यक्ति प्रकट हुए और वो भगवान यानी ये कृष्ण को प्रार्थना अर्पण करने लगे और कृष्ण ने भी उनको वरदान दिया और वो अपने धाम लौट गए। जब ये बालकों ने बताया तो नंद बाबा और बाकी गोपा सुनने लगे, अरे ये बालक छोटे बालक लगता है कुछ कहानी बना रहे हैं, भला मेरा कान्हा तो वो स्वयं बचा है अर्जुन वृक्षों के बीच में, बेचारे अगर वो वृक्ष कान्हा के ऊपर गिर जाते तो, और ये बता रहे हैं कि कैसे उस वृक्षों में से देवी देवता प्रकट हुए। और फिर उन्होंने सोचा कि ऐसा संभव नहीं हो सकता है, है ना। और इस प्रकार से वो विचार करने लगे कि ऐसा बिल्कुल भी संभव नहीं है। और नंद बाबा थोड़ा हंसे और वहाँ से कृष्ण को लेके यशोदा माई के साथ चले गए। परंतु जाने के बाद क्या हुआ और कैसे अनेकों अनेकों बाकी लीलाएं करी भगवान कृष्ण ने, उसका वर्णन हम लोग अपने अगले सत्र में करेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद। hare krishna.
ऐसे ही और भक्तिमय कार्यक्रमों के लिए देखिए hare krishna टेलीविजन और इसे प्राप्त करने के लिए आप अपने केबल अथवा डीटीएच ऑपरेटर से संपर्क करें तथा और अधिक जानकारी के लिए आज ही डायल करें seven triple six eight three nine eight three nine.